हैलो दोस्तों, welcome to NCERT aim point. तो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन। सबसे पहले हम इसकी थ्योरी के बारे में जानेंगे, एक एक पॉइंट को क्लियर करेंगे और फिर हमने कुछ क्वेश्चन लिए गए हैं आपके टेस्ट के लिए जो कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, द्रव्य अर्थात पदार्थों में होने वाला, होने वाले परिवर्तन। तो पदार्थों में दो तरह के परिवर्तन होते हैं। फर्स्ट है भौतिक परिवर्तन, जिसको फिजिकल चेंज कहते हैं। भौतिक परिवर्तन में होता क्या है, कोई पदार्थ से नया पदार्थ ना बनना। सीधा सा मतलब ये हुआ कि जो पदार्थों का रासायनिक संगठन होता है, उनके अंदर परमाणु, अणु एवं आयन होते हैं, उनकी क्रिया के दौरान जो नया पदार्थ बनने की क्रिया होती है उसमें परमाणु, अणु और आयन अर्थात रासायनिक संगठन उनका नहीं बदलता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई पदार्थ से नया पदार्थ ना बनना, रासायनिक संगठन उनका अपरिवर्तित रहना। दूसरा पॉइंट है भौतिक परिवर्तन उत्क्रमणीय होता है। उत्क्रमणीय क्या होता है? रिवर्सिबल, यानी दोनों जगह से क्रिया होती हो, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट तक, यानी अभिकारक से उत्पाद, उत्पाद से अभिकारक। जैसे कि ए टू बी और बी टू ए। यह परिवर्तन, यह परिवर्तन अस्थायी होता है। तो भौतिक परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता है, भौतिक परिवर्तन उत्क्रमणीय होता है और यह परिवर्तन अस्थायी होता है। ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं भौतिक परिवर्तन के उदाहरण। सबसे पहले विद्युत बल्ब का जलना। विद्युत बल्ब का जलना क्या है? एक भौतिक परिवर्तन है। नमक या चीनी का पानी में घुलना, नमक और चीनी का पानी में घुलना भी एक भौतिक परिवर्तन है। बर्फ का पिघलना यानी बर्फ का गलन, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है। आयोडीन का ऊर्ध्वपातन, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है। बादलों का बनना, बादलों का बनना क्या है? एक भौतिक परिवर्तन है। तो भौतिक परिवर्तन में परिवर्तन के पश्चात बने नए, भौतिक परिवर्तन में परिवर्तन के पश्चात बने पदार्थ से प्रारंभिक पदार्थ पुनः प्राप्त किए जा सकते हैं। जैसे भौतिक परिवर्तन यदि किसी, अ, पदार्थ में हो रहा है तो ए टू बी मैंने आपको बताया, बी टू ए यानी जो आपका उत्पाद है वो अभिकारक यानी क्रियाकारक में बदल सकता है। तो भौतिक परिवर्तन के कुछ उदाहरण हुए, आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है स्प्रिंग को खींचना या दबाना। जैसे आप स्प्रिंग को खींचते हो या दबाते हो वो पुनः अपनी प्रारंभिक अवस्था में पहुंच जाता है, यही भौतिक परिवर्तन है। प्लेटिनम के तार का गर्म करने पर लाल तप्त होना, तो जैसे ही आप प्लेटिनम के तार को गर्म करते हो तो लाल तप्त हो जाता है, लेकिन छोड़ने के बाद वो तुरंत अपनी पुनः अवस्था में आ जाता है, यही एक भौतिक परिवर्तन है। नेक्स्ट, रासायनिक परिवर्तन दूसरा पॉइंट है। इस परिवर्तन में नए पदार्थ का बनना, यानी जो पदार्थ का रासायनिक संगठन है वो पूरा कंप्लीटली चेंज हो जाता है।
उसके परमाणु, अणु एवं आयन पूरी तरह से चेंज हो जाते हैं। तो इस परिवर्तन में नए पदार्थ का बनना होता है। यह परिवर्तन एक अनुत्क्रमणीय परिवर्तन है, यानी जो रिएक्शन होगी, जो क्रिया होगी, वो ए टू बी ही होगी खाली। यह परिवर्तन स्थायी होता है। जो रासायनिक परिवर्तन होता है वो एक स्थायी परिवर्तन होता है, लेकिन भौतिक परिवर्तन अस्थायी परिवर्तन होता है। इसमें नोट है, परिवर्तन का कारक हटा लेने पर पुनः मूल अवस्था की प्राप्ति नहीं होती। जैसे हमने किसी भी पदार्थ में यदि रासायनिक परिवर्तन अप्लाई हो रहा है, ए टू बी लग रहा है, यानी ए से बी एक नया पदार्थ बन रहा है, तो उसमें बी जो बनेगा वो पुनः ए अवस्था को प्राप्त नहीं कर पाता। तो यही क्या है, रासायनिक परिवर्तन है और स्थायी परिवर्तन है। नेक्स्ट आगे, रासायनिक परिवर्तन के एग्जाम्पल, मोमबत्ती का जलना, दूध का फटना, दूध से दही का बनना, कच्चे फल का पकना, शरीर में भोजन का पाचन, लोहे में जंग लगना, अंगूर के रस का किण्वन, भोजन का पकना, ईंधन का जलना, जंतु और पादपों अवशेषों का सड़ना या गलना। तो ये सभी क्या है, रासायनिक परिवर्तन है। फॉर एग्जाम्पल, रासायनिक परिवर्तन रासायनिक अभिक्रियाओं के फलस्वरूप होता है। तो ये नोट लिखा हुआ है कि जो रासायनिक परिवर्तन होगा वो रासायनिक अभिक्रियाओं के फलस्वरूप होगा। जितनी भी रासायनिक अभिक्रिया होती हैं उन सभी में रासायनिक परिवर्तन अप्लाई होता है। पदार्थ की अवस्थाएं, पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन। जो पदार्थ की अवस्था होती है ठोस, द्रव, गैस, उन सभी में भौतिक परिवर्तन अप्लाई होता है। जैसे आपका जम जाना, गलन, ऊर्ध्वपातन, निक्षेपण, वाष्पीकरण, संघनन, ये सभी क्या है, भौतिक परिवर्तन है। जैसे मैं आपको बता दूं, ठोस से द्रव में जाना, ठोस से द्रव में जाना होता है गलन, मेल्टिंग, और द्रव से ठोस में जाना होता है हिमीकरण यानी जम जाना। इसके बाद ठोस से सीधा गैस में आना, ठोस से सीधा गैस में होता है ऊर्ध्वपातन, और गैस से सीधा ठोस में जाना होता है निक्षेपण, जिसको डिपोजिशन कहते हैं। इसके बाद गैस से गैस से सीधा द्रव अवस्था में पहुंचना होता है संघनन, जिसको कंडेंसेशन बोलते हैं। गैस से सीधा द्रव अवस्था में जाना कंडेंसेशन। इसके बाद द्रव से सीधा गैस अवस्था में जाना, उसको बोलते हैं वाष्पीकरण। तो ये सभी क्या है, ये सभी भौतिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन एवं रासायनिक परिवर्तन में क्या डिफरेंस है? भौतिक परिवर्तन में नया पदार्थ नहीं बनता, लेकिन रासायनिक परिवर्तन में नया पदार्थ बनता है। भौतिक परिवर्तन अस्थायी होता है, रासायनिक परिवर्तन स्थायी होता है। भौतिक परिवर्तन उत्क्रमणीय होता है, रासायनिक परिवर्तन अनुत्क्रमणीय होता है। जब ए टू बी क्रिया होती है, बी टू ए क्रिया होती है, तो अल्प मात्रा में ऊष्मा या ऊर्जा निकलती है और अवशोषित होती है। लेकिन रासायनिक परिवर्तन में जब ए टू बी क्रिया होती है तो अधिक मात्रा में ऊष्मा या ऊर्जा निकलती है, अवशोषित होती है। भौतिक परिवर्तन में पदार्थ का द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है, यानी ए टू बी यदि हम भौतिक परिवर्तन लग रहा है या बी टू ए भौतिक परिवर्तन लग रहा है तो उसमें पदार्थ का द्रव्यमान चेंज नहीं होता, जितना उसका द्रव्यमान है उतना ही रहेगा। लेकिन रासायनिक परिवर्तन में पदार्थ का द्रव्यमान पूर्णतः परिवर्तित हो जाता है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इसके ऊपर क्वेश्चन जो कि एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आए हुए हैं, जो कि आपके कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाएंगे। रासायनिक परिवर्तन की प्रक्रिया है साधारण लवण का जल में घुलना, ये एक भौतिक परिवर्तन है। परभाजी आसवन से पेट्रोलियम का शोधन, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है। मोटर कारों में पेट्रोल का दहन, मोटर कारों में पेट्रोल का दहन, ये आपका रासायनिक परिवर्तन है। पेट्रोल और एथिल अल्कोहल का मिलना, ये भी आपका भौतिक परिवर्तन है। तो मोटर कारों में पेट्रोल का दहन क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। तो मोटर कारों में पेट्रोल का दहन एक रासायनिक परिवर्तन है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। आगे बोला गया है क्वेश्चन में कि जल का, जल का वाष्प में परिवर्तन कहलाता है। जल का वाष्प में परिवर्तन कहलाता है। जल का वाष्प में परिवर्तन का मतलब क्या हुआ? द्रव से गैस में जाना। तो द्रव से गैस में जाना यानी वाष्पीकरण। तो वाष्पीकरण जितने भी भौतिक, अ, पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन होते हैं वो सभी क्या होते हैं? भौतिक परिवर्तन होते हैं। तो आपका ऑप्शन बी सही है। आगे नेक्स्ट बात कर लेते हैं। भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण, भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण बताना है। हवा में चांदी के बर्तनों का काला होना, तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है। मोमबत्ती का जलना, ये एक रासायनिक परिवर्तन है। दूध से दही का बनना, ये भी एक रासायनिक परिवर्तन है। लेकिन पानी में चीनी का घुलना, ये एक आपका भौतिक परिवर्तन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो प्रिज्म से गुजरने पर सफेद प्रकाश का सात रंगों में विभक्त होना, ये आपका भौतिक परिवर्तन, ये आपका रासायनिक परिवर्तन नहीं है। सब्जियों को पकाने पर उनका मुलायम हो जाना, ये आपका रासायनिक परिवर्तन है। सानी हुई मिट्टी का सूखने पर भंगुर हो जाना, ये भी आपका रासायनिक परिवर्तन नहीं है। नमक का पानी में घुलना, ये भी आपका रासायनिक परिवर्तन नहीं है। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी सही है। सब्जियों को पकाने पर उनका मुलायम हो जाना एक रासायनिक परिवर्तन है। निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण है? सोडियम क्लोराइड का क्रिस्टलीकरण, सोडियम क्लोराइड का क्रिस्टलीकरण एक भौतिक परिवर्तन है। बर्फ का गलन, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है। दुग्ध आस्कंदन, दूध, दुग्ध आस्कंदन, नीचे दिए गए कुट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो जो दुग्ध, दुग्ध आस्कंदन है वो आपका एक दुग्ध आस्कंदन आपका एक क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही है? केवल बी सही है आपका। तो नेक्स्ट, इनमें सभी में रासायनिक परिवर्तन कौन सा है? जल का बर्फ में बदलना, ये हमारा भौतिक परिवर्तन है। अल्कोहल का वाष्पीकरण, ये भी एक भौतिक परिवर्तन है। लोहे पर जंग लगना, तो लोहे पर जंग लगना आपका एक क्या है? रासायनिक परिवर्तन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनने की क्रिया को कहते हैं। ठोस कपूर से कपूर वाष्प, मैंने आपको बताया था कि ठोस का सीधे गैस में बदलना क्या होता है, ऊर्ध्वपातन, या ठोस का सीधे वाष्प में बदलना क्या होता है, ऊर्ध्वपातन, और गैस का सीधे ठोस में बदलना होता है निक्षेपण, डिपोजिशन। तो इसमें ऑप्शन कौन सा सही है आपका, ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, ऊर्ध्वपातन, जिसको बोलते हैं सब्लिमेशन, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनने की प्रक्रिया। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम आपको ऐसी वीडियो साइंस के ऊपर लाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.